हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आपने अक्सर देखा होगा और ये कॉमन है कि जो स्टूडेंट होते हैं इंतजार में रहते हैं उन्हें कब स्कॉलरशिप मिलेगा, कौन-कौन सा स्कॉलरशिप मिलेगा, कैसे मिलेगा। लेकिन इस बार बाजी पलट चुका है। इस बार झारखंड में कल्याण विभाग बच्चों को खोज रहा है कि लो भाई स्कॉलरशिप ले लो, लो स्कॉलरशिप ले लो, लेकिन बच्चे तैयार ही नहीं है स्कॉलरशिप लेने के लिए। तो क्या है मामला, सब कुछ आपको जानने को मिलेगा। वीडियो के साथ बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा। इंपॉर्टेंट वीडियो है, खासकर वैसे बच्चों के लिए जिनको स्कॉलरशिप मिलता है, चाहे आप किसी भी क्लास के हो, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक का बात करूंगा मैं, लेकिन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है ये। देखिए, हम लोग सबसे पहले आज का न्यूज का हेडलाइन पढ़ते हैं। छात्रवृत्ति भुगतान के लिए छात्र खोज रहा है कल्याण विभाग, खोज रहा है छात्र को, किधर गया, ले लो स्कॉलरशिप ले लो। देखिए, सार्वजनिक सूचना और विज्ञापन निकालने के बाद भी छात्र त्रुटि में नहीं कर रहे हैं सुधार। देखिए, आप लोगों ने फॉर्म, ये पोस्ट मैट्रिक का मैं बात कर रहा हूं, स्कॉलरशिप के लिए आपने अपने से फॉर्म भरा है और प्री मैट्रिक यानी कि क्लास टेंथ से नीचे या क्लास टेंथ या क्लास टेंथ से नीचे के बच्चों का स्कूल से जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो स्कूल से भराया जाता है, ठीक है। लेकिन ग्यारह बारह का या उससे ऊपर का अपने से फॉर्म भरना पड़ता है। तो फॉर्म भरने में कुछ कुछ मिस्टेक हो जाता है। कल्याण विभाग कई बार विज्ञापन निकाल चुका है, कई बार नोटिस निकाल चुका है कि फॉर्म में कुछ गलती है, उसको आप सुधार लीजिए। बच्चे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। एक बार फॉर्म भरते हैं बस फिर सो जाते हैं घोड़ा बेचकर, उसके बाद फिर कंप्लेन करते हैं कि सर आ ही नहीं रहा है स्कॉलरशिप। तो चलिए, क्या क्या प्रॉब्लम होता है, कहाँ कहाँ मिस्टेक होता है, सब कुछ यहाँ पर आपको जानने को मिलेगा। चलिए इसको, इसको हम लोग एक बार डिटेल से पढ़ते हैं। देखिए, राज्य सरकार के द्वारा राशि आवंटित करने के बाद भी रांची जिला कल्याण विभाग को छात्रवृत्ति भुगतान के लिए लाभार्थी नहीं मिल रहे हैं। बच्चे मिल ही नहीं रहे हैं कि किसको स्कॉलरशिप दें। कई बार सार्वजनिक सूचना प्रसारित करने व विज्ञापन निकालने के बाद भी छात्रों के द्वारा त्रुटि नहीं सुधारी जा रही है। त्रुटि कुछ भी हो सकता है, नाम स्पेलिंग, नाम का स्पेलिंग में मिस्टेक हो सकता है, या कास्ट सर्टिफिकेट में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, या आप लोगों का रेसिडेंशियल में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, या फोटो सिग्नेचर या इनकम वगैरह कहीं पर भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है जिसके कारण नहीं मिल रहा है। देखिए, इस वजह से अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति छात्रों को सत्र 2022-23 का पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना का भुगतान नहीं हो पा रहा है, यानी कि मिल ही नहीं रहा है, पैसा अकाउंट में जा नहीं पा रहा है। अकाउंट में भी सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है। आगे देखते हैं हम लोग, यह समस्या एसटी छात्रों का बैंक से आधार लिंक नहीं होने के कारण हुई है। मैं आप लोगों से कई बार कहता हूं कि अपना जो अकाउंट नंबर है उसमें मोबाइल नंबर जुड़वा लीजिए, अपना जो अकाउंट है उसको आधार के साथ लिंक करा लीजिए, आपका जो आधार है उसको मोबाइल नंबर के साथ लिंक करा लीजिए, नहीं तो फिर स्कॉलरशिप नहीं आएगा। चाहे आपको ये कल्याण विभाग से स्कॉलरशिप मिले या फिर आप C M S S पास किए हो, N M S S पास किए हो, पी एम एस एस योजना पास किए हो, कुछ भी योजना हो, आपका जो आधार है वो बैंक के साथ लिंक होना जरूरी है और आपका जो बैंक है वो मोबाइल नंबर के साथ लिंक होना जरूरी है और आपका आधार मोबाइल नंबर के साथ सब एक दूसरे से कनेक्टेड, बिल्कुल मकड़ा की जाल जैसे सब कनेक्टेड होना चाहिए, ठीक है। देखिए आगे, वहीं सत्र 2023-24 में पोस्ट मैट्रिक के लिए आवेदन करने के लिए ई पोर्टल के माध्यम से प्रक्रिया पूरी हो, पूरी हो चुकी है। एक लाख छब्बीस हजार एस टी एस सी छात्रों की लापरवाही के कारण उनके खाते में छात्रवृत्ति की राशि का भुगतान नहीं हो पा रहा है। यहाँ पर देखिए साफ साफ बोला जा रहा है कि, कि देखिए एक लाख छब्बीस हजार एस टी एस सी छात्रों की लापरवाही, छात्रों की लापरवाही के कारण उनके खाते में छात्रवृत्ति की राशि का भुगतान नहीं हो पा रहा है। बैंक अकाउंट को बिल्कुल ठीक ठाक रखिएगा तब तो अकाउंट में आएगा पैसा, ठीक है। अब आगे देखते हैं, पिछड़ी जाति के छात्रों के लिए राशि आवंटित नहीं, पिछड़ी जाति के लिए अभी पैसा आया नहीं है बट आ जाएगा बहुत जल्द। दूसरी ओर पिछड़ी जाति के छात्रों के लिए सरकार के द्वारा कल्याण विभाग को राशि आवंटित नहीं की गई है, जिस कारण पिछले सत्र की राशि बीसी छात्रों के खाते में भुगतान नहीं हो पाई है। इसकी वजह सरकार के पास, देखिए इसकी वजह सरकार के पास कोषागार में राशि नहीं होना बताई गई है। इस सत्र में अब तक एक लाख दस हजार सात सौ चौहत्तर सभी श्रेणियों के छात्रों की छात्रवृत्ति का भुगतान कुछ दिनों पहले हो चुका है, परंतु विभाग के खाते में राशि समाप्त हो, होने के कारण बाकी बच्चे हुए बीसी छात्रों की छात्रवृत्ति भुगतान लटक गई है। अकाउंट में पहले से खत्म हो गया है, कल्याण विभाग का आ जाएगा, उसके बाद आप लोगों को भी मिल जाएगा। देखिए पूर्व में लगभग लगभग चौवन हजार पच्चीस बीसी और यहाँ पर इक्यावन सौ इकतालीस व इक्यावन हजार छह सौ आठ एससी छात्रों को भुगतान भी किया जा चुका है। अब यहाँ पर ये तो सब आपका पोस्ट मैट्रिक का हो गया, मैट्रिक के बाद का इलेवन ट्वेल्व का। अब देखते हैं हम लोग क्लास वन से क्लास टेंथ तक का क्या कहानी है। देखिए प्री मैट्रिक के पिछले सत्र का भी भुगतान नहीं हुआ है। ठीक है, यहाँ पर देखिए, बताते चले कि झारखंड में, बताते चले कि झारखंड में प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना का भी हाल सही नहीं है। इसके तहत आने वाले छात्रों को पिछले सत्र यानी 2022-23 का भुगतान अब तक नहीं हुआ है। इसमें भी बैंक से आधार लिंक नहीं होने और विभागीय खाते में पैसे नहीं होने के कारण सभी श्रेणियों के छात्रों को भुगतान नहीं हो पाया है। देखिए 2022-23 सेशन को भी अभी तक नहीं मिला है। और अभी काफ़ी सारे बच्चे कमेंट करते हैं और व्हाट्सएप पर मैसेज भी करते हैं कि सर मुझे स्कॉलरशिप मिल गया है, साइकिल का भी पैसा किसी किसी को मिल रहा है। बहुत अच्छी बात है। आप लोग अपना नीचे कमेंट कीजिएगा कि आपको साइकिल का पैसा या स्कॉलरशिप मिला या नहीं मिला, अगर मिला तो कितना मिला, और क्लास मेंशन और डिस्ट्रिक्ट मेंशन कर दीजिएगा। अपना क्लास, अपना डिस्ट्रिक्ट और कितना अमाउंट मिला नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि बाकी लोगों को भी पता चल सके कि बाकी जगहों पर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही। आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग अपना अकाउंट नंबर को एकदम अप टू डेट रखिए, मोबाइल नंबर बैंक के साथ लिंक करवा लीजिए, आपका आधार बैंक के साथ लिंक करवा लीजिए, आपका आधार नंबर में मोबाइल नंबर अटैच करवा लीजिए। ये सब बेसिक है, इसके बिना आप लोगों को कोई भी छात्रवृत्ति नहीं मिलने वाला है। ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है ये सब में, कुछ भी नहीं लगता है। बस आप जाइएगा, बोलिएगा bank account link, bank account में पासबुक लिंक, क्या बोल रहा हूँ, बैंक अकाउंट में आधार लिंक करवाना है, मोबाइल नंबर लिंक करवाना है, फ्री में हो जाता है। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे मैं अगर इस प्रकार का वीडियो अपलोड करूँ तब आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।